हुँ आ यह टाटा इंडिको इसका हम करेंगे पॉप आफलें पॉं निकेज अब देख सकते हैं इसका हम को हे टाइमिंग कौवर निकंल आता है एक जालक तियुक्त आता है आतका हम प्रेक्टिकर्ण लाग करके दिखा रहा है वीडियो पर पुण है यह हमारे पासे 5 का ये इस सामें आन्जन लॉट करेंगे यह इधर गुसाएंगे वाइल फिल्टर के नीचे यह बैठ था है प्वाइल फिल्टर का नीचे छहता होता हुस पर बूस यह ऐगा ठीक है आटमेटिक लॉख हो जाएगा उथर हम जाक उठाकराकर रख आए तब सकते हैं अचका घुमाने के लिए बोल रहा है इंचका घुमे तो अटमेटिक मेरा लॉख हो जाएगा सिक्राइब सिभ्टार के लिए यहां पांच यलिंग की फसता है तो और उसके बाद हम आपन कर देंगे पॉम का भी लोग होता है यहाँ पर पीन से लोग कर सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर दिखाएंगे पॉम लॉक करने के लिए यह साब पीन होना बहुत जरूरी है यह पीन सा अच्छा होता है इसको आप हम यहाँ पर धुका लेंगे ठीक है को आप मेरा धुकिया आप देख सकते हैं क्या हम कрахात रुकाए और हम हम क्हुल करें गयाह जाहिंग अब अभूं रुख जाता है और थेखसकते हैं कि लिएविर बैक सकते हिँए कि मेरा फूम करें बाद पुरुतैंग फिर दीशकर फिर आपक निजया हो च्लिए अब यहां पको यहांख मार्क दो यहां हो धाल को से क्रेंग का टe नियके हैं यहां अको अजय देख्द हैं, इदर हम करके रख रखे हैं, आप धीकिन कर दोप सकते겠ने हैं इधर हम करके रखे 5 का एलकी से क्रेंग का टैमिंग ठीक है पांच का एलकी किरिप यह हो गया अब यह बोल्ट 14 नंबर का बोल्ट खोलके हम इसका बेल्ट उतर लेंगे उसके बाद हम इसका पॉंप उपन करेंगे अब बाकी हम पॉंप उपन करने के बाद आपको वीडियो बने रही है और अभी तक वीडियो को अगर लाइक नहीं के दिए वीडियो को लाइक करता चैनल को सब्सक्राइब कर दो तक इस प्रकता जब भी वीडियो बनाया आप तक पहुंचते रहे अब हम करते हैं इसका पॉंप उपन करते हैं एक चीज का धियान रख लिजेगा यह एक नमबर का पाइब है यह जो है उपर एक नमबर पर गया यह दो नमबर है इस सेट गया इन राइट सेट और तीन नमबर जे है और चान नमबर यह लैफ सेट यह बाहर के सेट है ठीक है और यह करतो इंजन के सेट है यह पाइब का धियान रखेगा बाद में भूला आपको बहुत प्रस्ट नहीं हो सकता है ठीक है अग्यूम का पाइब यहां से डायरेक्ट गया इधर पर तीन टी लग गया हम देख सकते हैं यहां पर तीन टी है और यह टी एक चला गया डायरेक्ट अल्डिनेटर में यह जो पाइब गया यह और यह वापस चलाया पॉम का इस प्रमाओस देख सकते हैं यहां पर लगा हुला आ है यहां पर ये दूसरा नंबर इधर वाला है कि सबस्क्राइब कमद कर रहे हैं यह वाला इंद ये वाला विखे कि यहां पर आया खिक है इस पाइक का इस हम ठखेगा बाद बन दफिट करने दिखते हैं इस है कि चला गया आप कि निए लोगे अब कर नुट करो अब यह मेरा पॉम का पुली जो है निकल गया आपका अम प्रेक्ट लेकर दिखा रहे हैं सब्डेटिए पुली निकलने के अबाद पीछे का इसका प्रेक्ट का बारा नम्मर का बॉल्ड होता है उसको खुल लीजिएगा उसके बाद अराम से हमारा पॉम निकल आएगा आपका हम प्रेक्टिकल पॉम निकल के दिखा रहे हैं दोस्त आइसा वीडियो आपको कोई नहीं दिखाएगा अगर इस परकर का वीडियो देखना चाहते हैं अगर कुछ सीखना चाहते हैं तो भई इस चैनल को आप सस्क्राइब कर ले और बैल एकन को अनकर के रखे ताकि इस परकर जब भी वीडियो डाले आप तक पहुंचे आर आप उस वीडियो से कुछ सीख पाए पिर से बोलबा हूं अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो अभी भी सब्सक्राइब कर लो वीडियो को लाइक करें कॉमें लिखें अपना अपना ज़ागा का नाम और कहा आपको दिखा दिए क्या क्या चीक पॉम में लगा हुआ है जाइन से चेक लिजगा पॉम भेजने से पहले ताकि जो आप भेजे उस तरह जब तक हमारा पॉम रेपरिंग होगा आ रहा है तब तक आप वीडियो को लाइक करते हैं अब मेरा पॉम रेपर होगा गया है अब में फास जो वीडियो किये थे उसको इसका नमबर मरका साब चिक कर लेंगे जो मेरा वही पॉम है कि दुसरा है क्योंकि भाई यह सब जहल बहुत होता है कि बड़ा बड़ा है जैसे गया था अब इसको हम करेंगे श्रीक करने के बाद पॉम को हम एड़ेस्ट करेंगे उसके बाद गाड़ी इस्टाट मारेंगे है फर्स्ट हम पॉम को फिट कर रहे हैं कि कि अधर कर आपको हम फर्स्ट माना किए विडियो इसके परका मत देख विडियो इसके परका देखने से ज़़न आपको समझ में आता है आप समझना ना जो में में चीज हम देख लेंगे भई आपको समझ में ने आपकी क्या से क्या देखते बैठेगा आप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करिकल ओरो हो मैं तो कर दो आपको हम प्रेटॏटल बोलड लगा के दिखा रहा है कुछ भी नहीं कुछ आपस सब्सक्राइड करें कि विडियोको में एडियो कर दो दो क्वाश्यो होता है जो मिन दिकाता है भई पो एडियार दो दो वह दिखाता है तो इसे करने साब को भी समझ में नहीं आता है बोलता है ना नाजर हटी दुर घरतना गाटी एक चीज अगर मिक्स हो जाएगा तो क्या से क्या नुक्सान हो सकता है इसलिए गोर से देखिए जो हम क्या कर रहें कैसे फिट करता है तभी आप समझते हैं और एक अच्छा मेकानिक का निसानी वही होता है जो छोटी-छोटी फॉल्ड को पकड़ता है जो छोटा-छोटा मुक्सान से बसता है जो हर चीज़ को बचाता है यह सा नहीं जो तोड़ खोड़ के रख दो है फिर अपका काम में सिकाइद आ जाए आपको उसका स्टम बर नहीं आए जाए वीडियो को देखते रही है वीडियो बने रही है फैनली मेरा पॉंप फिटिंग हो लिया अब इसका हम टैमिंग कर लेंगे यह हम टैमिंग कर लिये आपको तो हम फ़र्ष्ट पहले बताए थे जहां जहां इसका निस्वानी मार्क है मेरा लॉक की हावतास से मुस्पर का बेल्ड हम चाढ़ाती है है बेल्ड आप देख सकते हैं इतना बेल्ड लूज रहना चाहिए नई तो आपका दिक्यत आसकता बे ल्ड्ट तूट सकता है योड़ा सा घ्रव चाहिए अब यह वैक्ऊंग का जो सिस्टम है इसको हम फिट कर लेंगे जिस पर कर हम खोले थे उस पर कर लेंगे हम फस्ट वीडियो में आप यह धकी फ़ास्ट बताये थे इसका कनेक्शन कहा से कहा रहता है ठीक है उसका फिट करने के बाद गाड़ी को मारीया स्टार्ट हम इस्टार्ड मानिंग यह फैनली लास्ट को अब वीडियो पर देखते रही है नहीं ले रहा है आँ मार्या तो इस्टार्ड मार्या इसका लगता है बैटरी डाउन होगी आँ आँ मार्या इस्टार्ड नहीं ले रहा है आँ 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 नहीं ले रहा है हीट लागा हीट लागा तो यह था मेरा फैनल इंडियो को प्रम अपिन करने से ले करके प्रम लगाने से तक वीडियो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राब करें और वीडियो को भीडियो को भीडियो को सेर करें ताकि एक उस्वे को समझ लाएं पर मिलते दूसरे वीडियो के साथ तब तक लिए वीडियो को प्रम अच्छा प्रम लागा करें लाएं